जब छोटे थे तो हर बात भूल जाया करते थे, तो दुनिया कहती थी याद रखना सीखो, पर अब बड़े हुए हैं तो हर बात याद रहती है, तो दुनिया कहती है भूलना सीखो. मैंने अपनी छोटी सी लाइफ में एक बात सीखी है, कि दिस्ता सबसे रखना चाहिए, लेकिन उमीद कभी किसी से नहीं रखनी चाहिए. आपकी लाइफ में भी कुछ लोग ऐसे होंगे, जिने कितना भी अपना बनानी की कोशिश कर लो, लेकिन वो अपने होंगे, लेकिन अपने बिलकुल भी नहीं होंगे. इस दुनिया में आपको गलती पर समझा कर साथ निभाने वाले बहुत कम लोग मिलेंगे, पर साथ छोड़ कर जाने वाले बहुत लोग. अगर आपकी लाइफ में बुरा वक्त नहीं आएगा, तो आपको अपनों में चुपे गैरों का पता कैसे चलेगा, और गैरों में चुपे अपनों का. अपना और पराया कौन होता है? यार मैंने तो यही जाना है कि जो आपकी फीलिंग को समझे, आपकी एमोसिन्स को समझे, आपको हर फेज में आपके साथ खड़ा रहे, वो होता है आपका अपना. वो भले ही आपसे दूर रहता है, पर दूर रहकर भी आपकी फिक्र करता है, और कभी दूर होने का ऐसास नहीं होने देता. और यार जिन लोगों को दूर होना होता है, वो लोग आपसे दूरी बना ही लेते हैं, कोई ना कोई excuse निकाल ही लेते हैं. अगर आपकी लाइफ में भी कोई ऐसा इंसान है जो आपको बहुत जादा चाहता है आपकी बहुत जादा केर करता है आपके ये बारे में बहुत जादा सोचता है आपके उदास होने पर वो खुद उदास होता है और आपको उदास कभी होनी नहीं देता आपको हमेशा वो हस आपके लिए सारे एफ़र्ट्स डालता है तो प्लीज उस इंसान को कभी नहीं खुना चाहिए उस इंसान की कदर करनी चाहिए अगर आपकी लाइफ में भी कोई ऐसा इंसान है तो प्लीज उसके साथ यह वीडियो शेर कीजिए और थेंक्यू सो मुच फर वॉचिंग दिस व